जय हिंद साथियों, उम्मीद है आप सब अभी बढ़िया ही होंगे। तो गाइस आज के इस वीडियो में हम जो बात करने वाले हैं वो यहाँ पर देख सकते हैं, पहला में क्या है फसल, और इसके बाद है खरीफ फसल और रबी फसल, और इसके बाद है जायद फसल। तो आइए ये सब को हम गहराई से समझते हैं। अगर ये सब चीज़ें में से अगर आपको कोई भी चीज़ पहले से आता है तो आप इस वीडियो के नीचे लिख कर जा सकते हैं। तो आइए इसको गहराई से समझ ही लेते हैं। तो वीडियो की क्वालिटी को आप बढ़ा लीजिए। गाइज यहाँ पर आपको दिख क्या रहा है फसल। जी हाँ, क्या दिख रहा है आपको फसल। फसल का इंग्लिश क्या होता है क्रॉप, और फसलें रहते तो आपको हो जाता है क्रॉप्स। तो ये चीज़ें आप समझते हैं। और आइए इसकी फसल की परिभाषा को हम देखते हैं। तो यहाँ पर मैंने आसानी से लिख क्या रखा है, मिट्टी में बीज डालकर खाद, जल, वायु, सूर्य की सहायता से जिन उपयोगी पौधों को उगाया जाता है वो आपको क्या कहलाता है, फसल कहलाता है। गाइज आपको क्या ख्याल रखना है कि देखिए यहाँ पर आपको ये चीज़ बस ख्याल रखनी है कि मिट्टी में हम क्या डालते हैं, बीज डालते हैं। और बीज डालते हैं तो गाइज उसमें खाद की भी ज़रूरत होती है, जल यानी पानी की भी ज़रूरत होती है, वायु यानी हवा का भी ज़रूरत होता है, और साथ साथ सूर्य, ये सब का ज़रूरत होता है। तो हम क्या क्या कह सकते हैं यहाँ पर, खाद, जल, वायु, सूर्य, और यहाँ पर देख सकते हैं मिट्टी। तो इनकी सहायता से हम जिन उपयोगी पौधों यानी उपयोग में आने वाले, जैसे धान हमारे लिए उपयोगी है तो आप देख सकते हैं, तो उपयोगी पौधों को उगाया जाता है तो वही आपको क्या कहलाता है, फसल कहलाता है। यानी हम आसानी से इसको पढ़ें तो आपको क्या समझ में आएगा कि मिट्टी में बीज डालकर, मिट्टी में बीज डालकर खाद, जल, वायु, सूर्य इत्यादि की सहायता से जिन उपयोगी पौधों को उगाया जाता है वही आपको क्या कहलाता है, फसल कहलाता है। तो उपयोगी पदार्थ क्या-क्या चीज़ है, तो यहाँ पर देख सकते हैं धान, धान हमारे लिए क्या है, उपयोगी है। गेहूं भी उपयोगी है, चना भी, कपास भी, गन्ना भी, सोयाबीन भी। यहाँ यानी आसानी से अगर देखा जाए तो यहाँ पर जितने भी चीज़ दिए हुए हैं ये क्या है, ये हमारे लिए उपयोगी है, तभी तो हम उगाते हैं, ठीक है। तो ये क्या है, तो फसल है। तो आप आसानी से समझ गए होंगे कि आखिर ये फसल है क्या। तो फसल आपको समझ आ गया हो तो चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं। अगर आप इसको लिखना चाहते हैं तो वीडियो को रोकिए और आसानी से लिखिए, ओके। तो यहाँ पर उदाहरण आप देख लीजिए, आपको आसानी से दिख भी रहा होगा। तो आइए अब हम आगे की चीज़ों को जानते हैं। आगे की चीज़ों में हमारा आ जाता है अगला खरीफ फसल। अब ये क्या है, तो यहाँ पर ध्यान दीजिए, इसको मैंने और भी आसानी से लिख दे लिख दिया है। वो है कि जो फसल जून जुलाई में बोई जाती है, जी हाँ साथियों, जो फसल जून जुलाई में बोई जाती है तथा अक्टूबर नवंबर में क्या कर ली जाती है, काट ली जाती है, तो ऐसे फसल को हम क्या बोलते हैं, खरीफ फसल कहते हैं। तो यहाँ पर आप समझ सकते हैं कि जो फसल को हम जून जुलाई में बोते हैं और अक्टूबर नवंबर में काट लेते हैं, तो ऐसे फसल को हम क्या कहते हैं, खरीफ फसल कहते हैं। जैसे मैं आप यहाँ पर देख सकते हैं, मैंने लिख क्या रखा है, धान, गन्ना, जवार, बाजरा तथा मक्का इत्यादि। तो ये सब चीज़ें आप बिल्कुल आसानी से समझ गए होंगे। तो खरीफ फसल भी आपको इजी वे में आ गया होगा। तो आगे अब हम बढ़ते हैं। तो आगे हमारा आ जाता है रबी फसल। ओके, तो रबी फसल क्या है, यहाँ पर ध्यान दीजिए। तो रबी फसल को भी मैंने लिख दिया है, यहाँ पर समझिए। जो फसल अक्टूबर नवंबर में बोई जाती है, जी हाँ, जो फसल अक्टूबर नवंबर में बोई जाती है तथा मार्च अप्रैल में काट ली जाती है, तो ऐसे फसल को हम क्या बोलते हैं, रबी फसल बोलते हैं। तो यहाँ पर परिभाषा आप देख सकते हैं, मैंने बहुत ही आसानी से लिख दिया है कि जो फसल अक्टूबर नवंबर में बोया जाता हो तथा मार्च अप्रैल में क्या काट ली जाती हो, तो यही फसल आपको क्या कहलाते हैं, रबी फसल। ज़्यादा कुछ बड़ा नहीं है, बस आपके सोच पर डिपेंडेंट होता है, ठीक है। तो यहाँ पर उदाहरण में आप देख सकते हैं, मैंने लिख क्या रखा है, गेहूँ, चना, सरसों, आलू, राई इत्यादि। तो और भी उदाहरण आप देख सकते हैं। तो रबी फसल आपको आ गया होगा। तो चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं और आगे की चीज़ों को सीखते हैं। तो यहाँ पर हमारा जो अगला टॉपिक है वो क्या है, जायद फसल। क्या है, जायद फसल। तो जायद फसल अब हम किसको कहते हैं, तो यहाँ पर मैंने बहुत ही आसानी से लिख दिया है कि जो फसल मार्च से जून के बीच बहुत ही कम समय में बोई भी जाती है और उसको बहुत ही कम समय में काट भी ली जाती है। तो यहाँ पर वही मैंने लिखा है कि जो फसल मार्च से जून के बीच कम समय में बोई जाती है एवं काटी जाती है, तो ऐसे फसल को हम क्या बोलते हैं, जायद फसल कहते हैं। तो यहाँ पर आप समझ सकते हैं, उदाहरण में मैंने लिख क्या रखा है, मक्का, जवार, जूट, तरबूज, खरबूज यानी खीरा ककड़ी, आप ऐसे समझ सकते हैं। तो जायद फसल आपको समझ आया कि नहीं आया? तो आज के इस वीडियो में हम क्या-क्या चीज़ें जानें, तो यहाँ पर आप ध्यान दीजिए। इसको अगर आप लिखना भी चाहते हैं तो लिख लीजिए, और ये चीज़ें आपको समझ आ ही गया होगा। अगर यहाँ तक इस जानकारी में अगर कोई दिक्कत हो तो नीचे ज़रूर लिखिएगा, और मेरी दी हुई जानकारी से अगर आपको थोड़ा कुछ भी अच्छा लगता हो तो यार मुझे सपोर्ट करो। ओके, तो bye bye, take care, best of luck.